Hey guys, it's Neeraj and you're watching Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। तो आज है Day 101 Uttarakhand deled प्रवेश परीक्षा 2024, जो कि हम उम्मीद कर रहे हैं जल्दी ही फॉर्म आ जाएं। ठीक है, फरवरी आ गई है, पता नहीं कब तक आएंगे। उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो हम भी अभी से तैयारी कर रहे हैं क्योंकि फॉर्म तो आएंगे ही, आज नहीं आए कभी आएंगे, दो महीने बाद आएंगे, बट पढ़ाई तो हमें करनी ही है। ध्यान रखिए, पढ़ाई ज़रूर करिए, क्योंकि पढ़ाई नहीं करेंगे तो कंपटीशन आगे बहुत होने वाला है। अगर आप सोच रहे हैं कि फॉर्म आएंगे तब हम तैयारी शुरू करेंगे तो भैया सिलेक्शन नहीं होगा। सिलेक्शन अगर लेना है dled में तो तैयारी रेगुलर रोज़ दस दस पंद्रह मिनट की वीडियो आ रही है maths की, पढ़ते रहिए, क्या दिक्कत है। फॉर्म आने के बाद रेगुलर हम क्लासेस लेंगे, एक एक घंटे की लाइव क्लासेस लेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। ठीक है, तो चलिए जी शुरू करते हैं आज की क्लास, आज के पहले क्वेश्चन के साथ जो है पिछले वर्षों में आया हुआ। तो जी पहला हमारा जो क्वेश्चन है वो है, एक व्यापारी अपने वस्तुओं पर उनके क्रय मूल्यों से 20% अधिक मूल्य दर्ज करता है और बिक्री के समय 10% छूट देता है, उसका लाभ प्रतिशत है। A trader list his articles 20% above their cost price and allow a discount of 10% at the time of sales. His gain percentage. अगर किसी को बेसिक maths पढ़नी है, सारे टॉपिक्स ऑलमोस्ट मैंने करवा रखे हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टॉपिक वाइज लिंक दे रखे हैं, जाके पढ़िए, हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। ठीक है जी, तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है। तो जहाँ पे ऐसा क्वेश्चन है कि अंकित मूल्य और क्रय मूल्य, मतलब देखो एक चीज़ समझिए कि जो दुकानदार होता है ना, दुकानदार को अपने कस्टमर से रिलेशंस बनाने हैं। तो अगर दुकानदार सौ रुपये में खरीद के ला रहा है तो सौ में तो बेचेगा नहीं, और दुकानदार को डिस्काउंट भी देना है। भैया अगर वो अगर आपको कहीं से डिस्काउंट मिलेगा तो आप बार बार जाओगे ना उसके पास, तो वो डिस्काउंट भी देगा। तो वो क्या करेगा, मान लेते हैं कि उसने सौ रुपये में खरीदा और वो उसमें लेबल लगा देगा जिसको हम अंकित मूल्य कहते हैं एक सौ दस रुपये का, और आपको पाँच रुपये का डिस्काउंट भी दे देगा और उसको पाँच रुपये का फ़ायदा हो जाएगा, है ना। तो उसको पाँच रुपये का फ़ायदा हो गया, उसको पाँच रुपये का फ़ायदा हुआ, लेकिन उसकी नज़र में, आपकी नज़र में वो हीरो बन गया कि भैया इसने मुझे डिस्काउंट दे दिया। तो वही कंसेप्ट से हमें यहाँ पे Percentage में काम करना है। अपने वस्तुओं को क्रय मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक दर्ज किया, तो हम ये मान लेते हैं ये क्रय मूल्य है, ये मार्क प्राइस है और ये सेलिंग प्राइस है। क्रय मूल्य, अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य। ठीक है, तो अब क्या बोला, बीस प्रतिशत अधिक दर्ज किया, मतलब क्रय मूल्य अगर मान लेते हैं कि सौ था तो जो ये होगा उसमें बीस प्रतिशत बढ़ाया गया, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज किया गया, तो ये क्या हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। और बिक्री के समय दस प्रतिशत की छूट भी दे दी, यहाँ पे उसने दस प्रतिशत का डिस्काउंट दे दिया। तो टेन परसेंट का डिस्काउंट का मतलब आप नाइन्टी परसेंट निकालोगे तो एक सौ बीस का नाइन्टी परसेंट कितना होगा, एक सौ बीस गुणा नब्बे बट्टा सौ, जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, बारह नम एक सौ आठ आ गया। कितना आ गया, 108। तो आपसे पूछा है कि इसका लाभ प्रतिशत कितना है। अरे भाई कोई चीज़ सौ रुपये में खरीदी और 108 में बेची तो कितने रुपए का लाभ हुआ? आठ रुपए का लाभ हुआ। और हमें पता है कि अगर 100 को हम 100 प्रतिशत के बराबर मानते हैं तो आठ, एक सौ आठ भी एक सौ आठ प्रतिशत और आठ रुपये भी आठ प्रतिशत के बराबर होगा। तो यहाँ पे मैं आठ प्रतिशत का लाभ होगा जो है हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है जी, क्लियर है नहीं है? आसान क्वेश्चन था, बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं था। मेरे पीछे छुप गया है, कोई बात नहीं, छुपने दो, मैंने बोल तो दिया है ना कि एट परसेंट है, ये जो मेरे पीछे छुपा हुआ है वो एट परसेंट ही है। ठीक है, चलो जी बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जो अगला क्वेश्चन है वो है आपका, यदि पाँच सौ रुपये का एक्स प्रतिशत तीन सौ के वाई प्रतिशत के बराबर है तो आपको एक्स अनुपात वाई निकालना है। If x percent of 500 is equal to y percent of 300 then x ratio y is। यदि 500 का x प्रतिशत, तो जैसा जैसा क्वेश्चन में दिया हुआ है वैसा वैसा लिख लेते हैं। 500 का x प्रतिशत यानी 500 गुणा x बट्टा सौ इसके बराबर है 300 के y प्रतिशत यानी 300 गुणा y बट्टा सौ। तो आपको x रेशियो y निकालना है। तो देखो x रेशियो y का क्या मतलब है समझते हो ना आप? X रेशियो y का मतलब है, x रेशियो y का मतलब है x अपॉन y निकालना है। तो आपको क्या करना है, x को आप यहीं रहने दो, y को आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके ना इधर ले आओ नीचे, और फिर 500 को इधर ले जाओ, 100 को उधर ले जाओ। ठीक है, तो जाएगा x upon y is equal to three hundred into ये वाला 100 यहाँ पे नीचे है तो यहाँ ऊपर चला जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा नीचे 500 इंटू हंड्रेड। तो देखो 100 से 100 कैंसिल हो गया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, x अपॉन वाई आ गया थ्री अपॉन फाइव। तो जो रेशियो हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री रेशियो फाइव, यानी ऑप्शन नंबर बी। गलती से फाइव रेशियो थ्री मत करके आ जाना, देखो ऑप्शन में है, कंफ्यूज करते हैं वो लोग। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन है हमारा वो क्या है, बहुत जल्दी तो नहीं बता रहा हूँ, कोई बात नहीं, थोड़ा जल्दी तो करने चाहिए ना क्वेश्चंस। ठीक है, अब तो इतना टाइम हो गया है डीएलएड के क्वेश्चंस को करते हुए। यदि ग्यारह दशमलव तीन गुणा ग्यारह दशमलव तीन माइनस दो गुणा ग्यारह दशमलव तीन गुणा एक दशमलव तीन प्लस एक दशमलव तीन गुणा एक दशमलव तीन का बराबर है। अब ये ना बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। कैसे, देखो अगर आप इसको सॉल्व करोगे, अगर मान लो किसी को फॉर्मूला नहीं आता तो भी आप ऐसे कर सकते हो। ठीक है, क्या करोगे, सबसे पहले तो 11.3 इंटू इलेवन पॉइंट थ्री निकालोगे, ठीक है, कुछ वैल्यू आएगी। फिर यहाँ पे आप क्या करोगे, 1.3 इंटू वन पॉइंट थ्री निकालोगे, कुछ वैल्यू आएगी। फिर आप क्या करोगे, 11.3 11.3 इंटू टू वाली एक वैल्यू निकालोगे, और ये पहले इससे इसको माइनस करोगे या इन दोनों को जोड़ के इससे माइनस कर दोगे, यही तो करोगे, है ना। तो बहुत आसान क्वेश्चन है। क्या बोला मैंने, इसकी वैल्यू निकालो अलग से, इसकी वैल्यू निकालो अलग से 1.3, और फिर इसकी वैल्यू निकालो अलग से, और इसको सॉल्व कर दो। लेकिन भाई ये जो तरीका है ये आप कर सकते हो, अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे ना एक फॉर्मूला लग रहा है, क्या, अगर मैं मानता हूँ कि x बराबर ग्यारह दशमलव तीन है और y बराबर एक दशमलव तीन है, तो देखो आप ध्यान से, x square minus two x y plus का वाई स्क्वायर बन रहा है, नहीं बन रहा है फॉर्मूला, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स वाई और प्लस का वाई स्क्वायर बन रहा है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये x माइनस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला है, है या नहीं? बिल्कुल है। तो x की वैल्यू कितनी है? 11.3, इसमें से y कितना है? 1.3, इसको माइनस कर दो और स्क्वायर कर दो तो 11.3 में से 1.3 को अगर आप माइनस करोगे तो आ जाएगा 10 का स्क्वायर, और 10 का स्क्वायर होता है आपका 100। कितना होता है? 100। यही आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर। ठीक है जी, चलो जी बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब जो अगला क्वेश्चन है हमारा वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड किसी किसी को लग सकता है, लेकिन आप यकीन मानिए इससे आसान क्वेश्चन होता नहीं है। ठीक है, घबराना नहीं है। तो सबसे पहले जब ऐसे लेयर बाय लेयर क्वेश्चन आए तो सबसे पहले हम क्या करते हैं ना, सबसे पहले इस वाले पोर्शन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, इस वाले पोर्शन को सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करते हैं कितना आएगा, देखो मैं रफ में यहाँ करता हूँ, मैं इधर कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे सारा रफ काम करूंगा मैं। तो वन प्लस वन बाई टू को सॉल्व करोगे नीचे वन आ जाएगा, यहाँ पे वन बाई टू हो जाएगा, तो जगह दो एक कम दो और एक तीन बट्टा दो हो जाएगा। यानी इस पूरे की जगह पे मैं तीन बट्टा दो लिख सकता हूँ। अब लिख देता हूँ one minus one upon one plus one upon three upon two. ठीक है, और one upon three upon two क्या होगा, इसको समझना। अब हम किसको सॉल्व करेंगे, हम इसको सॉल्व करेंगे, one upon three by two. One upon का मतलब one divided by three by two. अगर आपको ऐसे कंफ्यूजन हो रहा है तीन वाले में तो ऐसे कर लिया करो, one divide by three by two यानी one into two by three, यानी टू बाई थ्री बेसिकली। यानी इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं one minus one upon one plus two by three. अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करना भी बड़ा आसान है, तीन एक कम तीन और चार पाँच, यानी पाँच बट्टे तीन, कितना आ गया पाँच बट्टे तीन, यानी क्या बना one minus one upon five upon three. फिर से अब इसको सॉल्व कर दो पूरा, तो ये फिर से ये वाली कंडीशन आ गई हमारी, तो ये क्या हो जाएगा one minus three upon five. अब पाँच एक कम पाँच, पाँच में से तीन गया दो, तो ये आ जाएगा आपका आंसर दो बट्टा पाँच, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे आपका आंसर होगा। आना आसान क्वेश्चन। देखो छोटी सी क्लास थी, आठ दस मिनट की क्लासेस में लेके आ रहा हूँ, क्योंकि आप चौबीस घंटे में से यार आठ दस मिनट तो निकाल ही सकते हो, मैक्स टू मैक्स पंद्रह मिनट निकाल सकते हो, और आपको निकालना चाहिए। देखो फॉर्म कब आएगा क्या होगा कुछ नहीं पता, ना मुझे पता है ना आपको पता है। मैं उत्तराखंड बोर्ड में कई बार कॉल कर चुका हूँ, उनको भी नहीं पता। आप मेरी और आपकी बात छोड़िए, उत्तराखंड बोर्ड वालों को भी नहीं पता है फॉर्म कब आएगा, हमें नहीं पता, लेकिन आएगा हमें ये पता है। और पढ़ाई कभी वेस्ट नहीं जाती है। अगर आप अभी से दस दस मिनट, चौबीस घंटे में से अगर आप दस मिनट निकाल ले रहे हो, तो आने वाला जो dled का है, जब भी आए यार, एक महीने बाद, दो महीने बाद, जब भी आए आपका क्वालिफाई तो होगा। मैं पागल तो हूँ नहीं जो अभी से पढ़ाना शुरू कर रहा हूँ, अभी से पढ़ा रहा हूँ dled, क्या ज़रूरत है ना फॉर्म आए ना कुछ आए, तो फॉर्म का वेट नहीं करना है। एक रेगुलर रूटीन है, जब भी आएगा, जॉब तो चाहिए ना हमें, तो जॉब अगर चाहिए तो अभी से हमको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि जो लर्निंग होती है वो कोई छोटी प्रोसेस नहीं होती है, this is a long process.
एक लंबी जर्नी होती है। लोग क्या करते हैं, फॉर्म आता है, इवन फॉर्म आता है, भरते हैं, तब भी तैयारी शुरू नहीं करते हैं। जब एग्जाम में एक महीना बचा होगा, अरे भाई लगे रहेंगे 24 घंटे पढ़े, उससे सिलेक्शन नहीं होता है। उससे वो वन नाइट फाइट केवल और केवल आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम जब आपने ग्रेजुएशन करा होगा तभी आपके काम आती है वन नाइट फाइट। कंपटीशन एक लंबी प्रोसेस है, ध्यान रखिएगा। तो लंबी प्रोसेस में आपको लंबा टाइम देना पड़ेगा, वन नाइट फाइट से कभी कंपटीशन नहीं निकला करते, ठीक है। चलो जी, thank you so much for watching. कल फिर मैं आपसे मिलूंगा एक और नए previous year question के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, bye bye and take care.